अरे आ गए आप लोग। तो अगर आपके पास भी एक flipkart का gift card है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप इसको कैसे अपने flipkart एप्लीकेशन में अप्लाई कर सकते हैं और उस वाले अमाउंट को अपने flipkart में कैसे ऐड कर सकते हैं, तो चलिए आज की इस वीडियो में आपको मैं बता देता हूँ आप ये कैसे कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल स्टेप है, स्टेप बाय स्टेप आपको मैं यहाँ पे दिखा देने वाला हूँ और बहुत ही शॉर्ट वीडियो में आपको मैं यहाँ पे समझाने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरा जो gift card है वो कहाँ पे है। तो यहाँ पे मुझे कुछ गिफ्ट कार्ड्स मिले थे flipkart के। ये चार गिफ्ट कार्ड्स मुझे मिले थे flipkart की तरफ से। इसमें से मैंने पहला वाला जो है ऑलरेडी अप्लाई कर दिया। तो आपके सामने मैं यहाँ पे कुछ gift card को flipkart पे अप्लाई करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे अपना जो flipkart का एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेता हूँ। और इसको ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे अकाउंट्स का एक ऑप्शन मिल रहा होगा। सिंपल आपको यहाँ पे अकाउंट्स वाले ऑप्शन में जाना होगा और अकाउंट्स वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे सेव कार्ड्स एंड वॉलेट्स एक ये वाला एक ऑप्शन आपको आपके flipkart एप्लीकेशन में दिख रहा होगा। सिंपल आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में जाना है, ठीक है। इस वाले ऑप्शन में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपका जो भी wallet बैलेंस होगा या फिर जो भी gift card का बैलेंस होगा वो सब कुछ आपको यहाँ पे दिखा देगा। आपका जो भी पेमेंट मेथड आप यूज़ कर रहे होंगे flipkart में वो सब आपको यहाँ पे दिखा देगा। तो अभी अगर आप यहाँ पे flipkart का जो एक gift card है उसको ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ऐड flipkart gift card का एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे ऊपर में ही। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना होगा और इसके बाद आपको दो चीज़ यहाँ पे देना होगा। पहला आपको gift card number यहाँ पे देना होगा और दूसरा उस gift card का pin देना होगा। तो अगर आपके पास gift card होगा तो ये दोनों चीज़ आपके पास रहना ज़रूरी है। अगर इसमें से एक भी चीज़ आपके पास मिसिंग है तो आप यहाँ पे इसको अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो जैसे कि मैं आपको अपना वाला दिखाता हूँ gift card. तो यहाँ पे gift card का यहाँ पे नंबर है और उसके साथ मुझे pin भी मिला है। तो चलिए मैं यहाँ पे सेकंड वाला अप्लाई करता हूँ। मैंने फर्स्ट वाला ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है। तो gift card का नंबर मैंने कॉपी कर लिया है यहाँ पे और यहाँ पे सिंपल ये gift card का जो नंबर है इसको पेस्ट कर दे रहा हूँ और pin को भी मैं यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर लेता हूँ। ये जो gift card है इसका वैल्यू पाँच सौ रुपये है। तो यहाँ पे ऑलरेडी मेरा पाँच सौ रुपये था, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो इस वाले wallet में मेरा। तो अगर मैं यहाँ पे इसको अप्लाई कर देता हूँ तो ये वन थाउजेंड हो जाना चाहिए। तो मैंने इसको अप्लाई कर दिया और gift card एडेड सक्सेसफुली का एक ऑप्शन आ गया मुझे और यहाँ पे मेरा जो बैलेंस है वो अपडेट होके वन थाउजेंड हो गया। चलिए सेकंड वाला भी इसी तरीके से अप्लाई कर लेते हैं और देखते हैं पंद्रह सौ हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे थर्ड वाला जो gift card है उसका नंबर कॉपी कर लिया हमने और यहाँ पे जाके इसको पेस्ट कर देते हैं और सेम हम यहाँ पे pin को भी कॉपी करके पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे मैंने इसको कॉपी करके पेस्ट कर लिया और इसको सिंपल अप्लाई कर दिया। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो वॉलेट बैलेंस था इससे पहले एक हज़ार दिखा रहा था और अभी पंद्रह सौ दिखा रहा है। तो इस तरीके से आपका जो gift card का बैलेंस है उसको आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास कोई एक gift card है flipkart का। तो होप करता हूँ आपको सारा कुछ प्रोसेस समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप यहाँ पे अगर आपके पास एक gift card है flipkart का तो उसको आप अपने flipkart एप्लीकेशन में कैसे ऐड कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में आके पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।